तो हेलो दोस्तों, हम बहुत तेज़ी से डिजिटल एरा में आगे बढ़ते जा रहे हैं और करेंसी ने भी अब डिजिटल रूप ले लिया, जिसे कि हम Cryptocurrency कहते हैं। तो दोस्तों, आपने bitcoin का नाम तो सुना ही होगा, ये भी एक टाइप की Cryptocurrency है। तो आज हम यही जानने वाले हैं कि Cryptocurrency होती क्या है, आखिर Cryptocurrency की शुरुआत किसने करी, Crypto Mining क्या होती है और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या होती है और ये वर्क कैसे करती है। तो दोस्तों, Cryptocurrency एक डिजिटल करेंसी और हम कह सकते हैं कि ये एक टाइप का डिजिटल मनी है जो कि कोड से बनाया जाता है। और क्योंकि ये एक डिजिटल मनी है और रियलिटी में ये फिजिकली एग्जिस्ट करता ही नहीं है, तो इसकी फिजिकल वैल्यू भी कुछ नहीं है। और साथ ही साथ Cryptocurrency एक डिसेंट्रलाइज्ड करेंसी है। डिसेंट्रलाइज्ड करेंसी को अच्छे से समझने के लिए हम इंडिया का एग्जाम्पल ले लेते हैं। इंडिया में जो करेंसी चलती है रुपए, ये एक टाइप की सेंट्रलाइज्ड करेंसी है और इसको आरबीआई कंट्रोल करता है। और इसकी फिजिकल वैल्यू इसीलिए ही है क्योंकि आरबीआई इसकी गारंटी देता है। आप अगर किसी भी नोट को देख लोगे, यहाँ पे आपको स्क्रीन पे हंड्रेड रुपीज़ का नोट दिख रहा है, इस नोट पे लिखा हुआ है कि मैं धारक को एक सौ रुपये अदा करने का वचन देता हूँ, I promise to pay the bearer the sum of one hundred rupees. और वहीं पर ही आरबीआई के गवर्नर की साइन भी होती है, इसलिए इस नोट की वैल्यू जो है वो मार्केट में यानी इंडियन मार्केट में हंड्रेड रुपीज़ है, क्योंकि आरबीआई इसकी गारंटी देता है। और 2016 में जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था, जब 500 और 1000 के नोटों को रद्द कर दिया गया था और वो सिर्फ एक टाइप के कागज़ का टुकड़ा रह गए थे, क्योंकि आरबीआई उन नोटों को 500 और 1000 की वैल्यू देना बंद कर दिया था। तो दोस्तों, ये होती है सेंट्रलाइज्ड करेंसी और इसका बिल्कुल उल्टा होता है डिसेंट्रलाइज्ड करेंसी। और Cryptocurrency एक टाइप की डिसेंट्रलाइज्ड करेंसी है जिसको कोई कंट्रोल नहीं करता है। ये पूरी तरीके से ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे आधारित है। तो आइए अब हम समझते हैं ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। ब्लॉकचेन ब्लॉक्स का एक चेन है और हर ब्लॉक के अंदर तीन चीज़ें होती है। पहला तो डाटा, दूसरा उस ब्लॉक का हैश और तीसरा पिछले वाले ब्लॉक का हैश। और ये जो हैश है वो हर ट्रांजैक्शन पे जनरेट होता है और अगर ट्रांजैक्शन में छोटा सा भी चेंज करा जाता है तो वो हैश नया क्रिएट हो जाता है, यानी नया हैश बन जाता है। ये चीज़ इस सिस्टम को सिक्योर बनाती है और हैकर्स को इस सिस्टम को चीट कर पाना लगभग तक इम्पॉसिबल हो जाता है। और इस चीज़ को एक और चीज़ सिक्योर बनाती है और वो है पीयर टू पीयर नेटवर्क, यानी एक ऐसा नेटवर्क जिसमें बहुत सारे नोड्स यानी कंप्यूटर कनेक्ट होते हैं एक चेन की तरह। और इन सारे ही नोड्स यानी इन सारे कंप्यूटर्स के अंदर जो ब्लॉकचेन का डाटा है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, यानी स्टोर्ड हो जाता है। और ब्लॉकचेन में एक बार जो डाटा चला गया उसे चेंज कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल रहता है, क्योंकि वो जो डाटा रहता है वो अलग-अलग नोड्स यानी अलग-अलग कंप्यूटर में स्टोर्ड रहता है। तो अगर उसमें चेंजेस करनी है तो जितने भी यहाँ पे जो कंप्यूटर और नोड्स है जो कि कनेक्टेड रहते हैं एक चेन से, उसमें जाके चेंजेस करने पड़ते हैं, जो कि लगभग तक इम्पॉसिबल हो जाता है हैकर्स के लिए सिस्टम को चीट कर पाना।
2009 में पहली cryptocurrency यानी bitcoin को बनाया था सतोशी नाकामोटो ने, जो कि एक पर्सन है या फिर एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये बात किसी को भी नहीं पता, क्योंकि ये एक सीक्रेट पर्सनैलिटी है। और ऐसा भी माना जाता है कि इन्हीं के पास ये ऑर्गेनाइजेशन या इस पर्सन के पास bitcoin का सबसे ज़्यादा शेयर है, यानी सबसे ज़्यादा bitcoin है। लेकिन ये ऑफिशियली नहीं है, ये अनऑफिशियली लोगों ने ऐसा मानते हैं कि इन्हीं के पास सबसे ज़्यादा bitcoin है। तो दोस्तों, cryptocurrency को बनाने की प्रोसेस को ही क्रिप्टो माइनिंग कहा जाता है। और जो क्रिप्टो माइनर्स रहते हैं वो क्रिप्टोग्राफिक इक्वेशन को कंप्यूटर की मदद से सॉल्व करते हैं और उनके बदले में उनको cryptocurrency मिलती है। तो अगर आपको क्रिप्टो माइनिंग समझ में नहीं आई तो आप ऊपर ऊपर से इतना समझ सकते हो कि मैंने आपको ब्लॉकचेन में बताया कि बहुत सारे जो नोट्स हैं यानी कंप्यूटर है वो आपस में कनेक्टेड रहते हैं और नए नए ब्लॉक ऐड करते रहते हैं। जो तो जो ब्लॉक ऐड करते हैं वही माइनर्स रहते हैं और इसके बदले में उनको cryptocurrency मिलती है। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अब हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।